आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है the number of halogens that form XO3 minus XO3 minus ion, ठीक है, XO3 माइनस, यहाँ पे ये X किसके लिए है, halogens के लिए। तो कितने ऐसे halogens हैं जो ये आपका फॉर्म करेंगे। तो अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखें तो बेसिकली हेलोजन की आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, N S two N P five, like seven electrons होते हैं। तो आपका XO3 माइनस का जो आपका स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरीके से होता है, इसके ऊपर नेगेटिव आता है और यहाँ पे इसके पास क्या होता है, लोन पेयर होता है, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे XO3 माइनस आपका सिर्फ वही फॉर्म करेंगे हेलोजन जिनके पास क्या होगा, वेकेंट ऑर्बिटल्स, जिसके पास जो अपना मतलब ऑक्टेट एक्सपेंड कर सकता है, वेकेंट ऑर्बिटल्स। अगर मैं बात करूँ वेकेंट डी ऑर्बिटल अगर प्रेजेंट है तो हमारा यहाँ पे क्या होगा, XO3 माइनस बनने की पॉसिबिलिटी है। तो अब अगर halogens में बात करूँ like fluorine, chlorine, bromine and iodine, तो अगर हम फ्लोरीन की बात करें तो फ्लोरीन आपका क्या होता है, one S two, two S two, two P five, right. अब अगर मैं क्लोरीन के आउटर मोस्ट की बात करूं तो three S two, three P five. Similarly bromine के अगर मैं आउटर मोस्ट की बात करूं तो four S two, four P five. Iodine की बात करूं तो five S two, five P five. इसमें क्या होता है, देखो fluorine can not expanded octet, इसके पास वेकेंट थ्री डी ऑर्बिटल्स या फिर डी ऑर्बिटल्स नहीं होते, तो ये अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर सकता। बट क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की बात करूं so they three, all three have the vacant orbitals, उनके पास क्या होते हैं, वेकेंट ऑर्बिटल, जहां पे वो क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकते हैं, तो अपने इसी वजह से वो आपका XO3 माइनस की फॉर्मेशन अंडरगो करेंगे, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो जो फ्लोरीन होता है ना, डाउन द ग्रुप जब आप जाते हो तो आपका क्या होता है, अगर हम डाउन द ग्रुप की बात करें तो आपका नंबर ऑफ शेल्स बढ़ती है, नंबर ऑफ शेल्स क्या होती है, इंक्रीज होती है, जिसकी वजह से साइज भी, एटॉमिक साइज इंक्रीज होने लगता है। तो फ्लोरीन का साइज सबसे छोटा होता है, तो जो इतना अगर छोटा साइज है, अगर आप यहाँ पे इस तरीके से इतने तीन तीन ऑक्सीजन और लोन पेयर लगाओगे तो क्या होगा, यहाँ पे ये स्टेबल भी नहीं होगा, बहुत ज़्यादा रिपल्शंस भी होंगे, तो ये आपका स्टेबल भी नहीं बनता और इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल भी नहीं है। So the number of halogens which can form XO3 minus, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, right, chlorine, bromine and iodine. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।